हेलो फ्रेंड्स आज है एक अक्टूबर 2018 और हम लोग एक अक्टूबर की जितनी भी महत्रेपुन क्रेंट अफेट्स होगी इस वीडियो में डिसकेस करेंगे तो आप इस वीडियो को पूरे लाश्ट तक पूरे ध्यान से देखें और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप को लिन्क दे दूंगा आप को डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में अगर आपने हमारे टील veggies को को join कर लिजे क्यूंकि आपको सारी PDF एक साथ वहीं से download करने को मिल जाएगी बिलकुल फ्री में और अगर आपने चानल को भी तक subscribe नहीं कि कि तो प्लीज़ प्लीस प्लीस आप जल्द से मारा चानल को subscribe कर लिजे सब्सक्राइब करने बद में लोडिए दिल जो कि हमने कल के Qs में जो पूछा था उसका राइट अंसर के बारे में डिस्कस करेंगे तो ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए क्योंकि बहुत बहुत इंपोर्टन प्रश्ण का ये बन जाता है चले देखते हैं आज के जितने भी क्रेंट अफेर्स हैं उसको देख लेते हैं देखे सबसे पहला प्रश्ण आपका ये बनता है कि इंडोनेसिया में हाली में आये भयंकर भुकंप और सुनामी में काफी जानमाल का नुकसान हुआ है इस सुनामी से सबसे ज़्यादा परभावी जो द्वीप हुआ है उसका नाम क्या है और यहां के जो रेडिंग आया है यानि कि जो पैमाने पर रिकॉर्ड किया गया है माप वो है 7.5 की तिवरता से भुकंपई है जो की बहुत ही ज़्यादा मान जाती है और बात करें कि इसमें जो सुनामी की लहरे उठे थी वो लगभग 1.5 मीटर की उची लहरी थी जिससे बहुत सारे जानवाल का नुक्सान हो गया है अब बात करतें इंडोनेसिया के बारे में तो इंडोनेसिया आप इस स्कीन पर देख लिजे कि इंडोनेसिया क्या परिस्तित है और यह एसिया में पढ़ता है तो इंडोनेसिया की जो राधानी है जकारता इसकी राधानी है और राष्टपती की बात करें तो इसकी राष् अब कमपनी जो है फेस्बूक कमपनी के सीक्रूटी फीचर में खामिया के वज़े से कितने यूजस का डाटा जो है चोरी हुआ है यह सामने अभी फिलाल में आया है बात तो इसका राइट अंसर होगा option C यानि कि करीब करीब पांच करोड जो यूजर थे उनके डाटा चोरी होने की मामला सामने आई है तो बात करते हैं कि फेस्बूक के बारे में तो फेस्बूक के बारे में आप अच्छे से जानते होंगे सब लोग जानते होंगे तो चली जान लेते हैं इसके बारे में कुछ और भी जानकारी जैसे कि फेस्बूक की जो स्थापना हुई थी वो क की जुकरबर्ग है जो कि आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा ठेक है तो दोस्तों आई होब कि आपको यह सेकंड नमबर प्रेश्ट भी अच्छे से किलियर हो गया होगा चले देखते हैं थर्ड प्रेश्ट को देखे आज का थर्ड प्रेश्ट इस प्रकार है कि कर्मोनियम को वो बजाते थे और आपको स्क्रीन पे दिखने को मिल जाएगा कि दुल्सिदास बोरकर है कौन और इनका नधन निधन कब हुआ तो इनका जो निधन हुआ वो 29 सेप्टेंबर को हुआ तिरासी वर्स की उम्र में ठीक है यानि कि इनका निधन 29 सेप्टमबर को हुआ था जो की तिरासी साल के उम्र में हो गया और इनको ये इतना फेमस क्यों थे तो इनको भारतिय संगीत में योगदान देने के लिए 2016 में पदम स्री से भी समानित किया गया था जिसके वाज़ तो आपने स्कीन पर देख लिया होगा कि तुलसिदास बोरकर कौन है चले देखते हैं अगला प्रस्ट देखे चौथा प्रस्ट निस प्रकार बनता है कि किस विकेट कीपर ने हाली में इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे अधिक 800 विखिलाडियों को स्टम करने का रिकॉर् तो देखे इसका राइट अंसर क्या होगा तो इसका राइट अंसर होगा ओप्सन सी यानि की महंदर सिंग जो दोनी है हमारे भारतिये क्रिकेट टीम के पूर्व कैप्टन थे ये और इन्होंने 800 खिलाडियों को स्टम करने का रिकॉर्ड बनाया है तो इन से पहले ये रिक कैप्टन महंदर सिंग धोनी भी इस रिकॉर्ड को तोड़ने में काम्याब हो गया है जो कि यह बहुत ही इंपोर्टन प्रस्ट मनता है तो आप उसको अच्छे से नोटिस कर लीजिए चले देखते हैं अगला प्रस्ट उनके पांचवा नंबर प्रस्ट इस प्रकार बनता यानि की आठ देसे ने भाग लेने की इसमें घोशना की गई है तो वह आठ देस कौन-कौन से हैं इसके बारे में जान लेते हैं देखिए पहला तो भारत हो गया लेकिन भारत के अलावा भी इंग्लैंड स्री लंका नेपाल बांगला देस पाकिस्तान अस्ट्रेलिया और दक्षिड अफरिका कुल आठ देसों ने इसमें भाग लेने की घोशना की है और यह टूनामेंट जो है वह नौ दिनों तक चलेगा ठीक है यह टूनामेंट जो कि नौ दिनों तक चलेगा अब बात करते हैं ICC तो यहां पर आपने देखा कि ICC वर्ड आया सामने तो ICC के ब मनोहर वर्तमानमिस के चेर्मैन है जो कि आपको इस स्क्रीन पर देखने को इनको मिल जाएगा कि सलसांक मनोहर कौन है ठीक है तो I hope कि आपको पांच वा कुश्चन भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा चले देखते हैं अगले प्रशन को देखे चठा नंबर प्रशन यह ब नाम क्या है तो रूस के जो राष्टपती है वो वलादिमीर पुतिन है जो कि आपको स्कीन पर दीख रहा होगा ठीक है और यह जो रूसी राष्टपती वलादिमीर पुतिन है वो भारत के दोरे पर चार अक्टूबर को आएंगे और दो दिवस्यें इनकी यात्रा होगी और इस यात्रा में पीए मोदी और राष्टपती रामनात कोविन जी से मुलाकात करेंगे जो कि यह बहुत अच्छा प्रश्ट मनता है तो आपको यहां पर बस यह धियान रखना है कि रूस के राष्टपती का नाम क्या है मैंने बताया वलादिमीर पुतिन ठीक है चले द नाम क्या है तो देखिए इस फर्म का नाम जो है वो राइट एंसर होगा इसका डी औरेकल इसका नाम दिया गया ठीक है तो यानि के औरेकल और नीती आयोग जो है एक तुनों एक दुसरे से साक्षर किये हैं किसके लिए तो भारत में जो नकली दवाओं की जो बढ़ती समस् तो चलिए हमारे साथ स्टार्ट कीजिए नीती आयोग की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी तो एक जनवरी 2015 को इसके स्थापना की गई थी और नीती आयोग का फूल फॉर्म क्या होता है नीती का फूल फॉर्म क्या होता है तो नेशनल इंस्टियोशनल ट्रांस्फ मार्च 2015 मार्च 1950 से सवी को योजना आयोग की स्थापना हुई थी तो योजना जो आयोग थी उसके अध्यक्ष कौन होते थे तो योजना आयोग के जो अध्यक्ष होते थे वो परधान मंत्री होते थे तो नीती आयोग के भी अध्यक्ष परधान मंत्री होंगे और उपाध्य कोई repeat हो तो आप उसके बारे में पुरानी चीछे हमेसा याद किजिए ताकि ये कभी confused में नहों और आप कभी भूल भी ना पाएं ठीक है अगला प्रस्ण देखते हैं देख्या आठवा नंबर प्रस्ण ये बनता है कि 29 सितंबर को पूरे विश्वे भर में वर्ल्ड हार्ट करता है और परतेक वर्स वर्ल्ड हार्ट डे 29 सेप्टेंबर को मनाया जाता है और इसकी स्थापना कभ हुई थी यानि कि वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन के स्थापना कभ हुई थी तो ये 1970 को की गई थी और इसका मुख्याले कहां पर है तो इसका मुख्याले है आपका जिने एक वर से 29 सेप्टेमबर को वर्ल्ड हार्ट डे मनाने की शुरुआत की जो कि बहुत अच्छा प्रश्ण मनता है इसले देखते हैं अगला प्रश्ण देखें नेक्स्ट परश्ण इस प्रकार है कि कि किसने महात्मा गांधी के 150 जैनती समारों की सुरुआत के लिए महात्मा गांधी अंतराष्टिय स्वक्षता समेलन ये धियान रखना है कि महात्मा गांधी अंतराष्टिय स्वक्षता समेलन का उद्गाटन किया है देखें इसका राइट अंसर क्या होगा तो इसका राइट अंसर होगा अप्सन नंबर सी यानि कि डामन सिफ्टमबर से 2 अक्टूबर तक कौन सी जो सेवा चलाई जा रही है उसको आपको कमेंड बॉक्स में टाइप करना है ठीक है तो जल्दी से कमेंड बॉक्स में टाइप कीजिए चले देखते हैं आज के क्यूज का प्रश्ण आप सभी के लिए मैं इस परकार लेकर आया हूं देखे प्रश्ण इस परकार है कि परदहान मंतिर नरेंदर मोधी द्वारा 24 परवरी 2018 को चिन्नाई में जैल अलिता तमिलाडू की लोकरिये जो नेता हैं जैल अलिता की कौन सी जैनती के आसर पर अम्मा टू विलर ठीक है ये ध्यान रखना है अम्मा टू विलर योजना की शुरुआत की गई तो इसका राइट अंसर आपको जल्दी से केमेंट बॉक्स में टाइप करना है और इन से जुड़े जितनी भी चीजे होंगी आप एक साथ सब चीजे टाइप कीजेगा तक कि आपको हर चीज याद हो के चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही तो मिलत जहीं से परखर के नेक्स वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग कीप वाचिंग कीप लार्निंग जहीं जह भारत